Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही Tasty Methi Aloo ki Sabji। अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो कभी भी कड़वी नहीं बनेगी। तो चलिए फिर देर न करते हुए देखते हैं कि इसे हम अपने घर पर किस तरह से बनाएंगे और इसके लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो ये देखिए, मैंने मेथी का एक बंच लिया था जिसे मैंने अच्छी तरह से साफ़ करके रख लिया है। ये देखिए, छोटी-छोटी स्टेम भी है इसमें, जो कोमल कोमल होती है उसका भी हम इस्तेमाल करेंगे और पत्ते भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं और पत्तों का तो इस्तेमाल करना ही है। तो इसे हम क्या करेंगे, अच्छी तरह से पहले धो लेते हैं और उसके बाद कट कर लेते हैं। तो मैं कट कर लेती हूँ धोकर इसे। तो ये देखिए, मैंने धोकर इसे अच्छी तरह से कट कर लिया है, बारीक बारीक कट कर लिया है। तो साथ में हमें चाहिए आलू। तो दो आलू मैंने मीडियम साइज़ के कट कर लिए हैं। तो आलू भी तैयार है और मेथी भी तैयार है। तो करते हैं फिर गैस की फ्लेम ऑन और स्टार्ट करते हैं मेथी आलू बनाना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पैन रख दिया है और तीन बड़े चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें ऑयल। अब हम डाल देंगे आधा चम्मच इसमें जीरा। जीरे को अच्छी तरह से भूनने देते हैं। तो जीरा हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब मैं डाल दूंगी इसमें कटे हुए आलू। तो पानी से निकाल लेते हैं और डाल देते हैं इसमें। आलू को हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है या भूनना है। तो इसे कर देते हैं कवर और कम से कम चार से पाँच मिनट इसी तरह से इसे पकने देते हैं। तो ये देखिए, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसे एक बार चला देते हैं। तो साथ के साथ आलू भी हमारे पक जाएंगे और इसके ऊपर देखिए लेयर कितनी बढ़िया आ चुकी है और इसे दूसरी साइड से भी पकने देते हैं। तो आलू हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च और एक कटा हुआ प्याज। तो लंबाई में मैंने प्याज को कट कर लिया है। प्याज को अच्छी तरह से चला देते हैं, मिक्स करते हैं आलूओं में। बहुत ही Tasty इस तरह से हमारी मेथी आलू की सब्जी बनती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं गार्लिक पेस्ट। कट करके भी आप गार्लिक ले सकते हैं। तो मैं पेस्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ और कम से कम एक से डेढ़ मिनट इसे अच्छी तरह से इसी तरह से पकने देते हैं, ताकि प्याज भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और गार्लिक का भी कच्चा फ्लेवर ख़त्म हो जाए।
और अब हम डाल देंगे इसमें मसाले। तो आधा चम्मच मैंने डाल दिया इसमें लाल मिर्च का पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग ले रहे हैं हम नमक। साथ में डाल देते हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए। और वन फोर्थ टीस्पून मैं डाल रही हूँ इसमें धनिया पाउडर। मिक्स करेंगे मसालों को अच्छी तरह से। आलू बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी हो चुके हैं, खाने में बहुत यमी लगेंगे। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो मसाले हमने इसमें सभी ऐड कर दिए हैं और अब ऐड कर देते हैं इसमें कटी हुई मेथी। सारी मेथी डाल देते हैं। इसे हमें अभी नहीं चलाना, कवर करके इसे कुछ सेकंड्स के लिए रखेंगे, सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए। तो ये देखिए, अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है मेथी और हमें मिक्स करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब इसे हमें कवर बिल्कुल नहीं करना, अगर कवर करेंगे तो मेथी कलर चेंज कर जाएगी। तो ज़्यादा कलर इसका चेंज नहीं होने देंगे, तो इसी तरह से खुले में इसको पकाएंगे। तो तीन से चार मिनट इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से पकाना है। तो ये देखिए कितनी सी मेथी रह गई है, बिल्कुल थोड़ी सी। एक बार फिर चला देते हैं इसे। तो methi aloo ki sabji हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। देखने में कितनी सारी लगती है मेथी और जब पक जाती है तो बिल्कुल थोड़ी सी रह जाती है। तो नज़दीक से दिखा देती हूँ आपको एक बार। देख रहे हैं ना कितनी बढ़िया हमारी methi aloo ki sabji बनी है। आप इसे मूंग दाल के साथ ज़रूर इंजॉय कीजिए, बहुत यमी लगने वाली है आपको। और मुंह में तो पानी आ गया है देखते ही। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी सिंपल सिंपल वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।